हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ Christmas Special Plum Cake. और इस Plum Cake की खास बात यह है कि ये एगलेस है और इसे मैंने बिना maida के और बिना शुगर के बनाया है। और एक बात और आपको बताना चाहूँगी, इसे आप बिल्कुल आसानी से घर पर बना सकते हैं बिना अवन के। और इसे मैंने बनाया है kadhai में। kadhai में बिल्कुल आसान तरीके से बन जाता है। तो ये आसान से और टेस्टी से Plum Cake की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। जो आप देख सकते हैं इसका स्पॉन्ज कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, ड्राई फ्रूट से लोडेड है। आप इसे पास से देखिए, इसका एक एक पीस जो है ड्राई फ्रूट से भरा हुआ है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है। तो इस क्रिसमस पर आप ये Plum Cake ज़रूर ट्राई करिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं then please like share and subscribe to my YouTube channel Anju Dang Janweja's kitchen. और फ्रेंड्स, जब मैंने इस Cake को बनाया था तो थोड़ा सा बैटर बच गया था, तो उसे मैंने एक स्क्वायर शेप का छोटा सा Plum Cake भी तैयार कर लिया है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी और देखते हैं ये एगलेस और शुगर फ्री Plum Cake कैसे बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस Cake को बनाने का जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जैसे कि ब्लैक रेसिन्स लिए हैं, बादाम, अखरोट और कुछ काजू लिए हैं। ये सारे ड्राई फ्रूट्स हमें रफली चॉप कर लेने हैं। उसके बाद हम जो इसकी सोकिंग करेंगे। तो ये सबसे पहले मैंने अखरोट लिए हैं और इसे चॉप कर लेना है, हमें रफली चॉप करना है। और साथ में जो जितने भी बाकी सब ड्राई फ्रूट्स हैं, बादाम, काजू और ब्लैक रेसिन्स, इन्हें भी छोटे छोटे पीसेस में हमें कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने चॉप कर लिए हैं। अब इसे सोक करेंगे हम किन्नू के जूस में। तो मैंने यहाँ पर दो किन्नू लिए हैं। आप ऑरेंज ले सकते हैं, एप्पल जूस ले सकते हैं, कोई भी फ्रूट जूस आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सर्दी का मौसम है और किन्नू यहाँ पर इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, तो मैंने यहाँ पर किन्नू का जूस लिया है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है Cake में। तो इसे आप एक छाननी से थोड़ा सा इसका जूस निकाल लेना है अच्छे से। और इस जूस में जो ड्राई फ्रूट्स हैं हमें लगभग एक दो घंटे के लिए सोक करके रखनी है, जिससे वो अच्छे से फूल जाते हैं और उसका फ्लेवर और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो इसके अंदर सारे ड्राई फ्रूट्स जो हैं आप ट्रांसफ़र कर दीजिएगा। पर उससे पहले इस जूस के अंदर थोड़ी सी मैं ब्राउन शुगर ऐड कर रही हूँ, जिससे थोड़ा सा खट्टापन है वो जूस का कम हो जाता है। तो इसको मिक्स करने के बाद जो भी चॉप ड्राई फ्रूट्स हैं इसके अंदर ऐड कर देंगे और उसे अच्छे से मिक्स करके और लगभग एक दो घंटे तो आपको रखना ही है। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी सोक करके रख सकते हैं और नेक्स्ट डे आप Cake बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक घंटा, एक घंटे के लिए ही रख रही हूँ। और देखिए अच्छे से ड्राई फ्रूट्स को मिक्स कर दिया यहाँ पर मैंने। अब इसे साइड में रख देना है ढक के। अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स तैयार करेंगे। उसके लिए एक बॉल लेना है और उसमें ऐड करना है एक कप आटा, गेहूँ का आटा है ये। आप चाहे तो इसमें maida भी ऐड कर सकते हैं, पर हम इसका हेल्दी वर्जन बना रहे हैं इसलिए हम आटे का इस्तेमाल कर रहे हैं। आधा कप इसमें ऐड करेंगे सूजी।
और एक तिहाई कप इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। एक चम्मच इसमें ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर, लगभग टू टीस्पून के बराबर है ये। और एक चौथाई चम्मच इसमें ऐड कर देंगे बेकिंग सोडा। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमें स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर लेने हैं। तो ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं। अब इसके बाद हम तैयार करेंगे वेट इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए हमें एक बोल लेना है और उसमें सबसे पहले हम ऐड करेंगे मिल्क। तो यहाँ पर 200 हंड्रेड मिल्क ले रही हूँ मैं, एक कप के बराबर है ये। और दूध को इसमें ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा ऑयल, लगभग एक तिहाई कप ऑयल है ये। इसे ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम जैगरी पाउडर, यानी कि गुड़ का पाउडर। मैं यहाँ पर पतंजलि का गुड़ का पाउडर ले रही हूँ, इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा है। आपके पास सिंपल वाला गुड़ है तो वो भी आप इसमें थोड़ा सा क्रश करके ऐड कर सकते हैं। अब वन टीस्पून इसमें ऐड करना है वनीला एसेंस और ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमें एक हैंड विस्कर से अच्छे से मिक्स कर लेने हैं जब जब तक कि जो जैगरी पाउडर है इसमें अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता। तो अच्छे से जब तक ये गुड़ इसमें डिज़ोल्व होता है इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है वो हमें इसमें ऐड कर देने हैं और अच्छे से मिक्स कर लेने हैं। जब भी आप ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर ऐड करें ना वेट वेट इंग्रेडिएंट्स में, तो ध्यान रखें स्पेचुला को हमें एक साइड ही रोटेट करना है। तो जैसे मैं इसे एंटी क्लॉकवाइज ले रही हूँ तो आप इसी डायरेक्शन में एंटी क्लॉकवाइज ही इसे मिक्स करें और ओवर मिक्स ना करें, बस हल्के हाथों से इसे कट एंड फोल्ड मेथड से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो बैटर हमारा तैयार है। अब जो हमने ड्राई फ्रूट सोक करके रखे हैं ना, वो हमें इसमें सारे ऐड कर देने हैं। तो इससे क्या Plum cake बहुत ही टेस्टी बनेगा आपका। ये ऑरेंज जूस में जो सोक करे हुए ड्राई फ्रूट्स हैं, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो फ्रेंड्स जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी कर दीजिए। और हाँ, जब भी आप इस Cake को बनाएं, ड्राई फ्रूट्स ऐड करें, साथ में ये टूटी फ्रूटी डालना ना भूलें। बच्चों को तो काफ़ी पसंद आती है और इससे कलर भी काफ़ी अच्छा आता है Cake का, तो कलरफुल सा लगता है और टेस्टी भी लगता है। अब मैंने एक Cake टिन जो है पार्चमेंट पेपर लगाकर ऑयल से ग्रीस करके उसे तैयार करके रखा है, उसमें बैटर हमें ट्रांसफ़र कर देना है। एक चीज़ का ध्यान रखें, बैटर बिल्कुल ऊपर तक नहीं जाना चाहिए, पौना डब्बा जो है ना उतना ही भरना चाहिए, ऊपर स्पेस होना चाहिए कि Cake अच्छे से इसे फूल जाए इसमें। अब थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी ऊपर से भी आप डेकोरेट करने के लिए डाल दीजिए, इससे काफ़ी अच्छा लुक आता है Cake का। थोड़ा सा इसे टैप करना है और इसे बेक करने के लिए कढ़ाई में रख देना है। इसे मैं 55 मिनट्स तक बेक करने वाली हूँ कढ़ाई में लो फ्लेम पे। एक चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप इसे बेक करने के लिए रखें तो कढ़ाई को प्री हीट कर लें पाँच मिनट के लिए। और आप देख सकते हैं एक छोटा सा Cake और यहाँ पर तैयार हो गया है, क्योंकि थोड़ा सा बैटर बच गया था तो उस, उसका मैंने क्या किया, एक छोटे से स्क्वायर शेप की डिब्बी थी मेरे पास, उसमें ट्रांसफ़र किया और छोटा सा एक Plum cake और तैयार कर लिया। तो अब ये मैं आपको दिखाती हूँ, लगभग आधा घंटा हो चुका है, पैंतीस मिनट हो चुके हैं और Cake को चेक कर लेते हैं हम।
तो सेंटर से जब मैंने इसे चेक किया तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये गीला सा स्टिक बाहर आया है, टूथपिक जो है हमारा। तो it means cake अभी अच्छे से बेक नहीं हुआ है, तो उसे फिर से हम ढककर रख देंगे। तो अब लगभग एक घंटा पूरा हो चुका है। एक घंटे के बाद हम Cake को चेक कर लेते हैं और चेक करने का तरीका वही है, टूथपिक को इंसर्ट करके देखना है। जब टूथपिक बिल्कुल क्लीन बाहर आए ना तो it means हमारा Cake अंदर से अच्छे से बेक हो गया है। तो देखिए बिल्कुल क्लीन बाहर आया है टूथपिक, it means cake अंदर से अच्छे से तैयार है, बेक हो चुका है। तो फ्लेम को कर देना है बंद और Cake को ठंडा होने के लिए रख देना है। उसके बाद हम इसे डिमोल्ड करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप बिना ओवन के एकदम आसान तरीके से kadhai में ये Plum cake तैयार कर सकते हो और क्रिसमस को सेलिब्रेट कर सकते हो। तो ये प्यारा सा क्रिसमस Cake Plum cake बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, इस तरह की हेल्दी Cake Recipes जो आटे से बनी होती हैं आपको मेरे चैनल पर देखने को मिलेंगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी आपको रेगुलर मिलते रहें। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं at the rate Anju Dang Janweja. मैं रील्स और Recipes उसमें अपडेट देती रहती हूँ अपनी रील्स के बारे में और Recipes के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करके भी मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई हेल्दी रेसिपी के साथ। Till then take care and keep watching Anju Dang Janweja's kitchen.